ये जो आप सोनी टीवी देख रहे होंगे, इसके अंदर एक अनोखा प्रॉब्लम है। इस टीवी के ऊपर, डिस्प्ले के ऊपर टैप करने के बाद इसका बैकलाइट हमें जलने के लिए देख रहा है, लेकिन इसके अंदर पिक्चर नहीं देखने को मिल रहा है। उसके साथ ही साथ हमारे इस टीवी के अंदर साउंड तो आ रही है, लेकिन पिक्चर नहीं आ रही है। तो इस मॉडल नंबर देखिए इस टीवी का K L V twenty two P four one three D, इसका मॉडल नंबर। तो अब हम इसके अंदर पावर सप्लाई देंगे 19 वोल्ट, जो कि इसी पावर अडाप्टर के साथ आप यहाँ पे देख रहे होंगे, जो कि टीवी के साथ हमारे पास देकर गया है। तो इसके अंदर पावर देने के बाद जब मैं इसके अंदर एसी सप्लाई दे रहा हूँ, उसके बाद इसके अंदर जो मेन प्रॉब्लम है ये आप ध्यान से देखिए। अगर आपके टीवी के भी अंदर ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिले, यहाँ पे देखिए, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करोगे वो आज के इस वीडियो में प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। आप अगर टीवी टेक्नीशियन हो तो आपको ये वीडियो बहुत ही ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकता है। आपका पैनल भी ख़राब हो सकता है, पैनल वोल्टेज भी मिसिंग हो सकता है, या कोई दूसरा चीज़ भी ख़राब हो सकता है। इसीलिए हम चीप लेवल का रिपेयरिंग का काम आज के इस वीडियो में मैं करने वाला हूं। तो देखिए, इस टीवी को खोलने के बाद इसके अंदर सिर्फ मदरबोर्ड ही लगा हुआ है, क्योंकि इसका पावर सप्लाई एडाप्टर के ज़रिए यहाँ पे बाहर ही दिया गया है। तो इसके अंदर ये हमारा मेन कंट्रोलर बोर्ड है और इस बोर्ड के अंदर हमें अभी वोल्टेजेस को चेक करना पड़ेगा। जो बेसिक वोल्टेजेस होता है टीवी को एक कंट्रोल करने के लिए, वो सारे वोल्टेज हम चेक करेंगे। और एक टीवी के अंदर बेसिक वोल्टेजेस क्या-क्या होती है, इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बना के रखा हूँ, आप उस वीडियो को देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि एक LCD LED TV motherboard के अंदर बेसिक वोल्टेजेस कौन-कौन सा होती है और उसका वैल्यू कितना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे 19 वोल्ट इनपुट करेंगे और 19 वोल्ट इनपुट हम चेक करेंगे कि हमारे इस मदरबोर्ड के अंदर पहुंच रहा है कि नहीं। उसके बाद हम बाकी के सारे वोल्टेजेस चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए एक वोल्टेज मेजरमेंट करने का जगह दिया गया है, यहाँ पे 19.23 वोल्टेज हमें दिखा रहा है, यानी कि ये प्रॉपर वोल्टेज दिख रहा है। उसके बाद बगल में एक छोटा आईसी लगा हुआ है और इस आईसी के इनपुट पे आपको 19 वोल्ट देखने को मिल रहा है, लेकिन आउटपुट में जब मैं चेक करने जा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए जीरो वोल्टेजेस दिखा रहा है। चलिए अब मैं इसका पैनल वोल्टेज भी चेक कर लेता हूँ, क्योंकि खास करके ये जो मॉडल है और इस टाइप का जो भी पैनल्स होते हैं या टीवी होते हैं उसके अंदर इसी तरीके का प्रॉब्लम बहुत सारे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हमारा पैनल वोल्टेज मिसिंग है। यहाँ पे आप देखिए जो कि इसके अंदर जो पैनल लगा हुआ है वो 5 वोल्ट का पैनल है, लेकिन पैनल वोल्टेज का जो पॉजिटिव पावर सप्लाई है वो नहीं मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे जो 19 वोल्टेज है वो 19 वोल्टेज बिल्कुल सही है।
तो अब हमें क्या करना है कि ये जो आप आईसी देख रहे होंगे, एट पिन का आईसी यहाँ पे लगा हुआ है, तो इस आईसी को हम रिप्लेसमेंट करेंगे क्योंकि यही आईसी खराब हो जाने के वजह से हमें ये प्रॉब्लम हमेशा देखने को मिलता है। और इस टाइप का प्रॉब्लम दोस्तों खास करके जो एलजी सोनी टीवी होता है, सोनी टीवी के अंदर सबसे ज़्यादा देखने को हमें मिलती है, क्योंकि ये जो आईसी यहाँ पे लगा हुआ है, खोलने के बाद इस आईसी का आपको नंबर दिखाता हूँ और इस आईसी को रिप्लेसमेंट करने के बाद ही हमारा ये जो प्रॉब्लम था, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। देखिए हमने इस आईसी को बाहर निकाल लिया हूँ और बाहर निकालने के बाद इस जगह पे हम सेम टू सेम नंबर का आईसी लगाएंगे और ये आईसी आपको हमारे ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे। इस आईसी का नंबर है एफ आर अस्सी बारह, यानी कि F R eight zero one two इस आईसी का नंबर है और ये आईसी हमारे पास मौजूद है, ऑनलाइन स्टोर से आप परचेस कर सकते हो। तो हम लोग दोस्तों आप लोगों को वीडियो के अंदर जो भी चीज़ दिखाता हूँ, जो भी चीप लेवल का repairing का काम करता हूँ, तो काम करने के दौरान या repairing करने के दौरान जो भी पार्ट्स या जो भी कंपोनेंट्स हम लोग इस्तेमाल करता हूँ, सारे के सारे हमारे ऑनलाइन स्टोर पे अवेलेबल कराने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको भी repairing करना आसान हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ब्रांड न्यू हमारे पास एफ आर अस्सी बारह नंबर का ये आईसी है, रेगुलेटर आईसी है, जो कि 19 वोल्ट से अलग-अलग वोल्टेजेस को तैयार करती है। खास करके जो पैनल वोल्टेज होता है उस पैनल वोल्टेज के लिए ये वाला आईसी को इस्तेमाल किया जाता है और इसके पीछे और एक आईसी लगे होते हैं जो कि पैनल को देने के लिए होता है। और ये आईसी क्या करता है कि हमारा 19 वोल्ट को 12 वोल्ट 5 वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए एज ए वोल्टेज रेगुलेटर को इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपके टीवी सोनी टीवी के अंदर 24 इंच के टीवी के अंदर अगर सेम आईसी लगा हुआ है तो भी आप इसी सेम नंबर का आईसी को लगा के आप अपने टीवी के अंदर इस टाइप का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो जल्दी है जल्दी मैं इस आईसी को यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ और प्लेस करने के बाद देखता हूँ कि हमारा प्रॉब्लम और जो वोल्टेज हमें नहीं देखने को मिल रहा था वो वोल्टेज हमें देखने को मिल रहा है कि नहीं। और उसके बाद आप लोगों को एक एक गोल्डन टिप्स दूंगा जो कि आपको आगे आने वाले दिनों में बहुत काम आएंगे repairing फील्ड में। अगर आप किसी भी तरीके का repairing का काम क्यों ना कर रहे हो, आपके लिए ये जो जानकारी दूंगा ये आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। इस जगह पर हमने सही सलामत आईसी को प्लेसमेंट कर दिया हूँ, रिप्लेस कर दिया हूँ। जो पुराना वाला आईसी है उसको निकाल के हमने नया वाला आईसी को लगा दिया हूँ। तो आप बारी आते हैं इसको रिमूव करके जो हमने लगाने के समय पेस्ट यूज़ किया था उसको क्लीन करना। तो अच्छे से क्लीन कर रही है और क्लीन करने के बाद थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए, क्योंकि जब हम लोग कोई नया आईसी को लगाता हूँ, खास करके जो एस एम डी आई सी, तो हॉट गन का इस्तेमाल करता हूँ। तो अगर हम साथ साथ में इसके अंदर पावर दे देंगे तो अच्छा नहीं होता है, ख़राब होने का चांसेस रहता है। चलिए अब मैं वोल्टेज इसको चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे इनपुट वोल्टेज यहाँ पे 19 पॉइंट आपको दिखा रहा होगा, 19 वोल्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, 19.23 वोल्टेज। और अब इसके आउटपुट जो वोल्टेज है 5 वोल्ट पैनल सप्लाई के लिए यहाँ पे देखिए प्रॉपर बिल्कुल हमें देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा ये हमने जो आईसी रिप्लेसमेंट करा हूँ ये सही से ठीक हो चुका है। तो अब बात आती है कि जो मैंने गोल्डन टिप्स आप लोगों को देना चाह रहा था वो है कि जब भी आप कोई भी LCD LED TV repairing करोगे या कोई दूसरा कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान को रिपेयर करोगे, उस समय आपको जो वोल्टेजेस है वो आपको बहुत ही ध्यान में रखना होगा, क्योंकि ज़्यादातर जो खराबी होती है वो आईसी बर्न होना जाने के वजह से होती है और उसके साथ साथ वोल्टेज मिसिंग हो जाने के वजह से होती है। तो इसीलिए जब भी आप कोई Repairing का काम करोगे तो आपको आइडिया होना चाहिए कि कहाँ पे कितना वोल्टेजेस हमें मिलना चाहिए। कई बार तो पीसीबी के ऊपर लिखा होता है कि यहाँ पे हमें कितना वोल्टेज मिलना चाहिए, तो वो तो अच्छी बात है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए हमारा डिस्प्ले आ चुका है और उसके बाद जो आपको कह रहा था कि जिस पीसीबी के अंदर आपको लिखा मिलती है कि यहाँ पे हमें 3.3 वोल्ट मिलना चाहिए, यहाँ पे हमें 1.8 वोल्ट मिलना चाहिए, लेकिन जिस पीसीबी के ऊपर वोल्टेजेस नहीं लिखा होता है वो आपको सर्किट को रीड करके आपको जानकारी लेना होगा। और ये रीड करने का जो तरीका है दोस्तों, ये आपको मैं धीरे-धीरे स्टेप बाय स्टेप बताते रहूँगा। इसीलिए अगर आप इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को रीड करना अच्छे से सीखना चाहते हो तो हमारे इस चैनल के नीचे या इस वीडियो के नीचे जो रेड बटन दिख रहा है इसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसके ऊपर प्रेस करके रखिएगा। इसमें क्या होगा कि जब भी मैं उस टाइप का वीडियोस को बनाऊंगा आपके सामने तुरंत पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो ये टीवी है बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है और पिक्चर भी आप देखिए बहुत ही ज़बरदस्त आपको देखने को मिल रहा है। अभी ये हमारा प्रॉब्लम दोबारा नहीं आएगा एक साल तक, ये गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ। तो मुझे आशा है कि आपको ये जो वीडियो है बहुत ही पसंद आया। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए wish you all the best.